हेलो दोस्तों, आज मैं कोई नया topic as a target complete करने के लिए नहीं देने वाली हूँ, बल्कि अभी तक हमने जितना पढ़ा है ऑलमोस्ट ancient history हमारी कंप्लीट हो गई थी, तो आज उसी का टेस्ट होने वाला है। टेस्ट का नाम सुनते ही किसी को भी भागना नहीं है भाई, टेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसके बगैर हमें पता ही नहीं लग सकता कि हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। एंड जो टॉपिक थे उनमें कुछ टॉपिक की क्वेश्चनिंग हमने की थी Lucent objective type वाली ये जो बुक है यहाँ से, जो कि मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया था। Then आज हम क्वेश्चनिंग करने वाले हैं टेक्स्ट बुक की ये 4000 स्मार्ट क्वेश्चन बुक से, जो कि SSC के लिए मार्केट में फर्स्ट स्मार्ट बुक भी है। वैसे तो इसके कुछ अपने ही यूनिक फीचर्स है, लेकिन जो मुझे सबसे अच्छा लगता है वो ये है कि स्मार्ट आंसर की के साथ ही हमें डिटेल्ड सोल्यूशन भी मिलते हैं। Then इसका फायदा क्या है, तो कई बार ऐसा नहीं होता भाई ये क्वेश्चन का आंसर इस बुक में कुछ और दिया हुआ है तो यहाँ कुछ और दिया हुआ है, then ये मिसप्रिंट है या क्या है हमें पता नहीं लगता। और ऐसा करके इस बुक में सबसे ज्यादा मिसप्रिंट मिलते हैं, जबकि रेलवे के रिगार्डिंग सबसे अच्छी बुक भी ये मानी जाती है, ठीक है। Then बस यही वाली जो दिक्कत है वो इस बुक में बिल्कुल से नहीं मिलती, क्योंकि यहाँ डिटेल्ड सोल्यूशन है। आंसर हमारा बी है, वो बी क्यों है और उससे रिलेटेड पॉइंट्स हमें साथ में मिलते हैं डिटेल्ड सोल्यूशन में, ठीक है। सो इसे हम बेस्ट प्रैक्टिस बुक भी कह सकते हैं। बाकी सब हम डिटेल से अनदर वीडियो में जानेंगे, अभी हम यहीं से क्वेश्चनिंग स्टार्ट करते हैं।
देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन गलत सुमेलित है? इसके लिए TTA time to answer दिया हुआ है 21 सेकेंड्स। अथर्ववेद जादुई मंत्र, ऋग्वेद स्तुति के मंत्र, यजुर्वेद यज्ञ के मंत्र, सामवेद विज्ञान का ज्ञान। इसका आंसर होगा डी सामवेद। सामवेद विज्ञान से रिलेटेड नहीं है, संगीत से रिलेटेड है। शाम का अर्थ होता है गान, इसी को हमारे भारतीय संगीत का जनक भी कहा जाता है। तो आंसर होगा D. Then next question, Mohenjodaro किस नदी के किनारे स्थित है? रावी, सिंधु, घग्गर या सरस्वती? इसके लिए आइडल टाइम होगा 9 सेकंड्स में। बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, तो क्या होगा answer? Option number B Sindhu. The next question, निम्नलिखित में से किस प्राचीन कवि ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना की थी? आइडल टाइम क्या है? 9 सेकंड्स में। बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है ये। भास, शूद्रक, आर्यभट्ट या कालिदास? आंसर होगा option number D Kalidas. The next question, चिकित्सा और शल्य चिकित्सा पर एक प्राचीन संस्कृत ग्रंथ है। अर्थशास्त्र, रघुवंश, सुश्रुत संहिता या अभिज्ञान शकुंतलम? इसके लिए TTA time to answer है 14 सेकंड में। ये वाला क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आसान है कि आप 14 सेकंड में इसका आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर होगा C Sushruta Samhita. The next question, Vipas किस नदी का ऋग्वैदिक नाम है? चेनाब, व्यास, झेलम या रावी? आंसर होगा B Vyas. The next question, भगवान गौतम बुद्ध का जन्म स्थल है? लुम्बिनी, सारनाथ, बोधगया या वैशाली? आंसर होगा A Lumbini. The next question, Indica पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई?
मेगस्थनीज, अरस्तु, चाणक्य या इनमें से कोई नहीं। आंसर होगा A Megasthenes. The next question, वैदिक धर्म को डैश के नाम से भी जाना जाता है। बुद्ध धर्म, ब्राह्मणवाद, जैन धर्म या सुखवाद। आंसर होगा बी ब्राह्मणवाद। The next question, 1921 Montgomery जिले में रावी नदी के तट पर खोजा गया प्रमुख शहर कौन सा था? कनौज, हड़प्पा, वैशाली या मगध। इसके लिए टाइम टू आंसर है 15 सेकंड्स में। बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है ये। आंसर होगा B Harappa. Then next question, Chandragupta first के उत्तराधिकारी उनके पुत्र थे समुद्रगुप्त, भानुगुप्त, स्कंदगुप्त या पुरुगुप्त। यहाँ ऑप्शन जो डी है इसकी जगह अगर मैं लिख देती हूँ बिंबिसार, तो आंसर क्या होगा? बिंबिसार। बिल्कुल नहीं, क्योंकि यहाँ ये जो चंद्रगुप्त है यहाँ मौर्य नहीं लिखा हुआ है, ये मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड नहीं है, ये है गुप्त साम्राज्य से रिलेटेड। सो आंसर होगा A Samudragupta. Then next question, Mrichchhakatika किसके द्वारा लिखी गई? कालिदास, शूद्रक, बिल्हाना या भास। आंसर होगा शूद्रक। ये एक लव स्टोरी टाइप से है। The next question, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किसके द्वारा बनाया गया था? मनु, कस्तिक्या, विश्वामित्र या उद्गात्री। आंसर होगा C Vishwamitra. Then next question, Gautam Buddha का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इसकी पुष्टि किसके शिलालेख से होती है? समुद्रगुप्त, हर्ष, अशोका या पुलकेशिन सेकंड। आंसर होगा C Ashoka. The next question, Kitab ul Hind किसके द्वारा लिखी गई थी? अल मसूदी, अल बरूनी, सुलेमान या फिरदौसी। आंसर होगा B Al Biruni. The next question, Ravi नदी का वैदिक नाम क्या है? अस्किनी, सुतुद्री, पुरुषणी या कलिंद्री। आंसर होगा C Parushni. The next question, निम्नलिखित में से कौन भारत में प्रोटो हिस्टोरिकल फेज का एकमात्र उदाहरण है? वैदिक सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, गुप्त काल या मगध साम्राज्य। आंसर होगा बी सिंधु घाटी सभ्यता। The next question, निम्नलिखित में से कौन अष्टाध्यायी पुस्तक का लेखक है? बाणभट्ट, पाणिनि, शूद्रक या पतंजलि। आंसर होगा B Panini. The next question, Nachiketa का उल्लेख है। वैसे नचिकेता है कौन? तो एक लड़का होता है 12 साल का जो कि अपना घर छोड़ देता है मृत्यु का अर्थ जानने के लिए। Then कहाँ मिलता है इसका उल्लेख? अथर्ववेद, कठोपनिषद, शतपथ ब्राह्मण या नन ऑफ this. Answer होगा बी कठोपनिषद। ये किससे रिलेटेड है? तो लॉर्ड ऑफ डेथ यम और नचिकेता के बीच जो बातचीत हुई थी उसी से रिलेटेड है। ठीक है। The next question, Bharat में वैदिक सभ्यता डैश नदी के किनारे फली फूली। तो आंसर क्या होगा? तापी, सरस्वती, नर्मदा या गोदावरी।
आंसर होगा बी, सरस्वती। Then आज का लास्ट क्वेश्चन, मोहनजोदाड़ो शब्द का क्या अर्थ है? तो क्या अर्थ है भाई? पसंदीदा शहर, मृतकों का टीला, रहने का स्थल या एक बाजार क्षेत्र। आंसर क्या होगा? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, टीटीए है यहाँ 7 सेकेंड। तो आंसर होगा बी, मृतकों का टीला।